तो आपका स्वागत है jio academy में। आज हम बात करेंगे phdentranceexam जो कि BarkatullahUniversity करा रहा है। तो हम सिलेबस देखेंगे किसका, पर्शियन का। पर्शियन सिलेबस है, दो घंटे का पेपर होगा, हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे और जो कि क्वालिफाइंग मार्क्स होगा फिफ्टी अंक लाएँगे तब। दो पार्ट में डिवाइड होगा, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में रहेगा शोध प्रविधि, जिसे रिसर्च मेथोडोलॉजी बोलते हैं, इसमें फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे। पार्ट बी में जो कि आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड रहेगा, फिफ्टी मार्क्स का रहेगा। ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। प्रत्येक भाग आ बा पाँच पाँच यूनिट में डिवाइड होगी। तो अपन चलिए और आगे देख लेते हैं। ये रहा syllabus, part A research methodology. ठीक है, ये उर्दू में दिया हुआ है, ये इंग्लिश में दिया गया है, मतलब शायद ये पर्शियन है, मुझे पर्शियन लैंग्वेज के बारे में नहीं पता है, है ना। तो मैं सिर्फ जनरल आइडियाज़ के लिए आपको वीडियो बना रही हूँ सिलेबस का। आप चाहो तो बीयू की साइट में भी जा करके वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। चलिए तो अपन देख लेते हैं फर्स्ट यूनिट में क्या definition of research, objective of research, types of research, significance of research. ये है, ये शायद पर्शियन है शायद, या उर्दू है, समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है, सेकेंड यूनिट है रिसर्च मेथड्स एंड मेथोडोलॉजी, है ना। Nature of research topic, nature of research topic, textual research, critical research, जिसमें ये सारे हैं। यूनिट थर्ड है preparation of synopsis for dissertation. ठीक है, selection of topic, research proposal, जो कि आपकी लैंग्वेज में लिखा हुआ है, ये देख लेना अच्छे से। यूनिट फोर्थ है source of research, collection of material, use of library, reading manuscript. ठीक है, चलिए और अपन और आगे देख लेते हैं। Fifth unit planning of research, procedure, writing thesis, reference, bibliography, analysis. ठीक है ना, ये आपकी लैंग्वेज में। चलिए सेकेंड पेपर मतलब पार्ट बी, उसका फर्स्ट यूनिट देखेंगे अपन। ये है first unit, classical Persian literature, है ना, ये सारी चीज़ें हैं जो आप देख सकते हैं। इम्पॉर्टेंट प्रोज वर्क। चलिए और अपन और आगे देख लेते हैं।
ये मैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा, इसलिए मैं, आ, मैं सिर्फ आइडियाज़ के लिए बना दे रही हूँ, आप लोग समझ लेना। Unit third, Indo Persian literature, poetry, prose, prose works, क्या क्या प्रोज वर्क किए गए ये सब देखना है आपको, ठीक है। फोर्थ यूनिट है इम्पोर्टेंट मुगल्स पोएट, ठीक है, और घानी कश्मीरी, बेदिल, गालिब सैब। चलिए और अपन और आगे देख लेते हैं। फिफ्थ यूनिट की बात कर लेते हैं, modern Persian literature, important modern poet, ये सारी चीज़ें हैं। और बुक रेफरेंस के लिए दी गई है, आप इन बुक से, रेफरेंस बुक से आप पढ़ सकते हैं। ये आप लोग की लैंग्वेज में लिखा हुआ है। And thank you.